हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ वीवो की तरफ से नया स्मार्टफोन वीवो का Y17S दोस्तों वीवो ने लेटेस्ट फोन लॉंच कर दिया Y17S इंडिया के अंदर तो इस वीडियो में इसके अंबॉक्सिंग करके आपको दिखांगो इसके अंदर आपको जो फीचर्स मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं और आपको इसको खरीदना चाहिए जो कि एक वीवो की तरफ से नया बजट फोन है और आपको ये कैसे मिल जाता है तो दोस्तों जाने के लिए वीडियो का इंड तक जोड़ देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि नए वीडियो भी आप तक पहुँशते रहे हैं तो बॉक्स पर आपको कुछ इस तरह किसा फोन का फोटो मिल जाता है और पीछी की तरफ जो प्राइस है न लिखा हुआ चलिए मैं आपको करीब से दिखाता हूँ तो यहाँ पर 16,000 की MRPA 16,000 बॉक्स पर रेट है लेकिन यहाँ आपको मिल जाएगा साड़े 11,000 में ऑनलाइन तो कोई mini box नहीं है जिसमें आपको cover मिल जाए तो transparent cover भी इसके साथ नहीं दिया गया है simple type का तो यह चीज मुझे थोड़ी इसके अंदर कमी लगी type C cable मिल जाती है cable की quality काफी अच्छी है और last में रखावा मिलता है यह 15 watt का charger तो charger आपको 15 watt का मिलता है थोड़ा सा fast मिलता है लेकि इतना बढ़िया भी नहीं दिया गया है जितना जादा इसका price है और cover भी नहीं है तो box के जो contents है न वो तो rate के साथ समुझे इसके थोड़े normal type के ही लगे तो कुछ इस तरह के साब को जो है 15 watt का charger मिल जाता है जिसके build quality तो काफी अच्छी है बागी speed आपको normal type की मिलती है और type C cable मिल जाती है बस अगर box के अंदर cover भी होता और charger थोड़ा fast होता न तो काफी बढ़िया रहता इसके अलावा दोस्तो एक बहुत important चीज़ भी मिलती है जिसको हम बिल्कुल भी नहीं भूल सकते जो की है sim ejector tool कई बार ये बड़ा मदब दिक्कत हो जाती है इसके बिना इसके अलावा दोस्तो डिजाइन जो नहीं है इसका मतलब आपको जो कमी मिलती है box के contents में वो इसके phone के design को देखके दोस्तो आपकी वो बिल्कुल दूर हो जाएगी आप भूल जाएंगे अब इस phone के अंदर मुझे सबस्यादा बढ़िया लगा एक तो इसका color काफी अच्छा है डिजाइन इसके अंदर आपको काफी बढ़िया जो क्वैलिटी में दिया गया है मैट फिनिश में तो एकदम scratches नहीं आएंगे और camera के पास से जो आपको यह outline देखने को मिलती है जो दो दोस्तो इसका design बहुत जादा पसंद आया आपको कैसा लगा कैसा नहीं comment करके जरूर बताइएगा camera का module आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की design में दो camera दिये गए हैं उसके ठीक नीचा आपको flashlight मिल जाती है बाकी दोस्तो नीची की तरफ आपको vivo की branding भी काफी glossy मिलती है तो light की reflection क्या ही कमाल की इसके अंदर आपको देखने को मिलती है जिस होज़े से इसका design काफी बढ़िया बन जाता है और दोस्तो flat back panel है side उसका curve नहीं है तो कुछ इस तरह की से pattern है इसका चलिए अब इसको on कर लेते हैं design तो बहुत देख लिए अब देखते हैं display की quality कैसी है यह मुझे इसके अंदर दूसरी का मिलेगी box के contents के बाद कि इसके अंदर full HD plus display नहीं है सिर्फ HD plus ही है तो IPS display मिलती है emolet तो नहीं दी गई कम से कम full HD plus होनी चाहिए थी बाकी colors वगेरा को लेकर दिक्कत है यह फिर नहीं मैं आपको दिखा देता है experience कैसा है तो इसके अंदर दिस्प्ले में आपको refresh rate जादा मिलता यह फिर नहीं तो इसके अंदर आपको दूसरी में normal 60 Hz के refresh rate दिया गया है 90 Hz के अंदर आपको देखने को नहीं मिलता तो जैसी आजकल आपको features देखने को मिलते है 120 Hz भी refresh rate आपको इस budget में आजकल देखने को मिल जाता है बहुत phones में त तो smoothness जो है दोस्तो थोड़ी आपको normal type की मिलती है 60 Hz का refresh rate दिस्प्ले में जो की और जादा होना चाहिए था बाकी quality को लेकर कोई compromise है या फिर नहीं मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ तो design तो इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तो डिस्प्ले में notch वाला अब दोस्तो देख सकते हैं नॉर्मल टाइप के कुछ इस तरीके का आपको पैटर्न में दिये गए हैं तो कुछ इस तरीके साब को जो डिस्प्ले का experience इसके अंदर मिलने वाला है quality को लेकर कोई दिक्कत नहीं होगी साइस सही है बागे दोस्तो रिफ्रेशरेट की थोड़ी सी कमी है औ इसके अंदर आपको 4G काम करेगा इसके लब दोस्तो नीची के साइट साब देहेंगे तो headphone jack मिल जाता है type c port speaker है right side पर volume के बटन से और power का बटन है fingerprint scanner आपको side में दिया गया है power के बटन के अंदर ऊपर की side से देहेंगे तो यहां पर तो आपको same key train मिलती है भी देख लिए पास पास जो इसके अंदर आपको free storage मिल जाएगी बाकी 4GB RAM है 4GB और expand कर सकते हैं तो 8GB RAM हो जाएगी इसके अंदर तो RAM expansion का option मिल जाता है virtual RAM का option मिल जाता है इसके अंदर आपको बागी storage तो आपको normally मिलती है इसके लग दोस्तों इसके अंदर आपको यहां पर भी options देख सकत इसके अंदर आप इसके लगो दोस्तों इसके अंदर आपको जो बैटरी कितनी मिलती है और इसके अंदर आपको performance कैसी मिलेगी processor कैसा दिया गया है उसके बारे में बात करें तो जल्दी से मैं जो एक तो इसको जल्दी से कोई restart करता हूं उससे आपको अंदाज़ा हो जाग इसका processor है वो थोड़ा आपको normal type का ही मिलता है normally उसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी थोड़ी बहुत आपको multitasking करनी है तो आपको problem नहीं होगी लेकिन अगर आप एक heavy user है ना जैसा आपको expectation ही है कि मुझे game अगर जादा खेलने है multitasking करनी है और phone जो आपको बिल्कुल भी hang ना हो तो वैसा आपको processor चाहिए काफी जादा fast तो वो चीज़ देखने को नहीं मिलती इसके अंदर बात करें दोस्तो battery के बारे में तो इसके अंदर आपको 5000 image की battery दी गई है एक दिन का normal battery backup अराम से मिल जायागा बाकी restart test में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह किसे इत को मिलती है तो थोड़ा सा experience low type का यह होता है शुरू में जब on होता है बाकि दोस्तो normal use के अंदर वैसा आपको दिक्कत नहीं होगी आप इस phone को खरीच सकते हैं heavy use के अंदर आपको problem होगी इसके लब दोस्तो डायलर जैसे वेन ओपन किया कुछ इस तरीके से इतना time लगा अ मिलता है 50 MP का अब नंबर से फरक नहीं पड़ता है ना design से फरक पड़ता quality में आपको इसकी दिखाता हूं आपको कैसे मिलती है तो generally इसके अंदर आपको जो photos का experience मिलने वाला है काफी बढ़िया मिल जाएगा camera मुझे इसका personally काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं तो camera म बात कर लेते हैं सबसे main चीज़ आपको इसको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए कि इन चीज़ों में बढ़िया कि इन चीज़ों में यह normal टाइप का है तो दोस्तो एक तो देखिए इसके अंदर आपको display की जो quality मिलती है colors brightness की बात कर रहा हूं मैं design size की बात कर रहा अगर आपको अच्छी चाहिए तो काफी बढ़िया रहेगा तीसरी खुब इसकी बैटरी अच्छी है और चौती खुब इसके अंदर आपको camera बढ़िया मिल जाता है तो camera की performance भी काफी अच्छी है इन चार चीज़ों यह जिसको खरी सकते हैं और जिन चीज़ों में थोड जाएगा इसका comparison देखना किसी और phone के साथ तो वह भी कमेंट कर देगा पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छे लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाएगा चैनल पर आपने हैं सब्सक्राइब नहीं क